दोस्तो होरोर लब हिंदी में आपका स्वागत है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओल कर लिजिए ताकि आपसे हमारे कोई भी वीडियो मिस नहूं और आज हम देखने जा रहे हैं 2013 में आई एक मूवी जिसका नाम है टेकसस चैनसो 3D तो चलिदी से अपने हेड़फोंस लगा लिजिए और चलिए मेरे साथ ये मूवी अपनी ओरिजिनल मूवी के सीन से शूरु होती है जहाँ पर चैनसो किलर एक लेड़ी की बोड़ी को हुक में टांग देता है लेकिन फिर भी वो लड़की जैसे तेसे खुद को उससे बचा लेती है ये घर सौयर फेमली का था जहाँ पर पुलिस आती है जेड यानि की लेदर फेस को लेने के लिए और वहाँ पर आकर ये पुलिस आफिसर कहता है कि उनके पास एक लेड़ी आई थी जिसने बताया कि एक लेदर फेस आदमी ने चैनसो से उसके सबी फ्रेंड्स को मार दिया और वो उसे भी मारने वाला था लेकिन सौयर फेमली का कोई भी आदमी जेट के बारे में नहीं बताता और फिर वहाँ पर टाउन के कुछ लोग और मेर आकर सौयर फेमली के पुरे घर को ही जला देते हैं टाउन के लोगों और सौयर फेमली के मुड़ पेड़ में लगबख सबी लोग मार जाते हैं और हम लोरेटा सौयर नाम के एक लेड़ी को देखते हैं जिसके हाथ में एक बच्चा था लोरेटा बहार से चल रही गोलियों के कारण नहीं बच पाती और उसके बच्चे को भी एक गोली चूकर निकलती है फिर रात के समय टाउन के लोग देखने आते हैं कि कोई जिन्दा बच्चा तो नहीं है और वो पाते हैं कि लोरेटा अपने बच्चे के साथ अभी भी जिन्दा है एक आदमी लोरेटा से उसके बच्चे को लेकर उसे मार डलता है और उस बच्चे को अपनी पतनी को दे देता है वो उस बच्ची को एडॉप कर लेता है और उसका नाम हेदर रखता है फिर कुछ सालों के बाद में हम हेदर को देखते हैं जो कि बड़ी हो गई थी वो एक ग्रोसी स्टोर में मीट सेक्शन में काम करती है जहाँ पर उसकी फ्रेंड निकी आती है और दोनों अपने ट्रिप के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेट थे क्योंकि वो नियू औरलेंस जाने वाले थे हेदर फिर अपने अपार्टमेंट जाती है जहाँ पर उसका बॉई फेंड रायन पंचिंग बेक पर प्रेक्टिस कर रहा था और हम यह देखते हैं कि हेदर को एक बड़ा अजिब शौक था वो अलग-अलग तरीकी हट्डे को कलेट करके काले रंग से कुछ आटिस्टिक बनाती है हेदर अपने ट्रिप पर जाने से पहले स्ट्रेस में थी और फिरम देखते हैं कि रायन उसके स्ट्रेस को दूर करता है लेकिन तब दर्वाजे पर कोई आता है और रायन देखता है कि हेदर के लिए एक पोस्ट आई थी जिसमें लिखावा था कि हेदर के ग्रेंड मजर की डेथ हो गई है और उन्होंने अपना घर हेदर के नाम कर दिया है लेकिन हेदर कन्फ्यूज थी क्योंकि उसके ग्रेंड परेंट्स तो सालों पहले ही मर चुके थे जब हेदर अपने माबाप से जाकर इस बारे में बात करती है तो उसे पता लगता है कि उसे बच्पन में एडॉप किया गया था और हेदर के सोतेले माबाप ये नहीं चाहते थे कि हेदर वापस से टेकसर जाए लेकिन हेदर नहीं मानती हेदर वापस अपने अपाटमेंट में आकर रायन से टेकसस जाने को कहती है ताकि उससे अपनी असली फेमिले के बारे में पता चल सके और फिर तबी वहाँ पर निकी और उसका वाइफ्रेंड केनी वहाँ पर आते हैं और वो भी हेदर के साथ में चलने को कहते हैं जिसके बाद में हम देखते हैं कि वे सबी जल्दी कार से टेकसस के लिए निकल जाते हैं और रास्ते में एक गेस स्टेशन पर आकर रुखते हैं लेकिन बारेश के कारण वो गलती से एक आदमी को ठोग दिते हैं इस आदमी का नम डेरी था और वो सबी को कहता है कि अगर वो चाते हैं कि वो पुलिस को ये सब ना बताए तो उन्हें उसे टेकसस तक छोड़ना होगा और फिस सबी ऐसा करने के लिए राजी हो जाते हैं जिसके बाद में सबी वेन से हेदर के घर तक पहुच जाते हैं जहापर उनका वेलकम करने के लिए हेदर की ग्रेंड मदर का लॉयर खड़ावा था वो लॉयर हेदर को पूरे घर की चाबया दे देता है और उससे एक लेटर देता है जो कि उससे Grand Mother ने उसके लिखा हुआ था और लोर उसे तुरंत उस लेटर को पढ़ने को कहता है जिसके पान में वो वहाँ से चला जाता है Heather उस लेटर को नहीं पढ़ती और मेंगेट को खुल कर अंदर चली जाती है हैदर की ब्रेंड मदर का एग घर बहुत ज़्यादा बड़ा था और पूरे घर में कई सारी कीमती चीजे थी वो सबी पूरे घर में खुमते हैं और खाने का सामान लेने के लिए पास के लोकल स्टोर चले जाते हैं लेकिन डेरल वही पर रुपकर सबके बैक्स जमाने को कहता है और वोने कुछ पैसे भी देता है कुछ खाने का सामान कुछ के लिए भी लाने के लिए फिर जैसे ही सब लोग महां से जाते हैं डेरल सभी एंटिक चीजों को अपने बैग में बने लगता है क्योंकि वो असलियत में एक छोड़ था और एक्सिडेंट तो उसका बस एक बहाना था वो पूरे घर के चानबीन हेदर के चाबियों से करता है जिससे की वो एक दिवार में बने एक दर्वाजे तक भूच जाता है जिसके पीछे एक रूम था और फिर उस रूम के अंदर जाने पर डेरल को अजीब अजीब चीज़ें मिलना शुरू हो जाती है जैसे की साड़ावा मास और हड़ियां वगेरा वगेरा फिर उस रूम में उसे एक और बड़ा सा मिटल का दर्वाजा मिलता है डेरल उस दर्वाजे को खोलने की बहुत कुशिश करता है लेकिन वो दर्वाजा उससे नहीं खुलता डेरल दर्वाजा को खोली रहा था कि तबी पीचे से लेधर फेस आकर उसके सीर पर हैमर से अटेक करके उसे माँ डालता है इधर हम देखने की हेदर लोकल मार्केट में सामान ले रही थी और महाँ पर उसे उस टाउन का प्लिस आफिसर कारल मिलता है जो की हेदर से अट्रेक्टेट था और फिर महाँ का मेर आता है और ये वही मेर था जिसना सौयर का घर जलाने के ओडर दिये हुए थे वो हेदर से पूछता है कि क्या वह सौयर की रिलेटिव है जिस पर हेदर जूट बोलकर महाँ से अपने दोस्तों के साथ में वेन में बेटकर चली जाती है जब सबी घर पोचते हैं तो देखने की पूरा घर उतल पुतल पड़ा हुआ है और उस घर में चोली हुई है और सबको समझ पर आ जाता है कि डेरल एक चोड था लेकिन घर में से कोई भी कीमती चीज़ गायब नहीं हुई थी फिर शाम को केनी कुछ पका रहा था रायन पूल टेबल पर था और निकी बाहर ड्रक्स ले रही थी और हैदर पूरे घर में घूम कर वहाँ पर चेक कर रही थी केनी खाना बनाते बनाते उस दर्वाजे को देख लेता है जहां से डेरल गायब हुआ था और वो उस दर्वाजे से अंदर चला जाता है जहां पर वो डेरल का खून से सना हुआ बेक देखता है और यहां पर इस बार वो मेटल का गेट खुला हुआ था अंदर बहुत ज़ पले हुप में अटका कर उसे अंदर खीचता है, दूसरी और निकी रायन को पीछे घोड़े के अस्तबल में बुलाती है, और जब रायन अस्तबल में आता है, तो देखता है कि नीकी ने कपड़े नहीं पेने हुए हैं, और फिर दोनों कुछ जादे क्लोस आते हैं, और दोन पर कोई नहीं है और वहाँ पर बस लेदर्फेस है और वह किसी के हाथ की अंगल्यों को काट रहा था हेदरेदर्फेस को देखे कर डिल जाती है और जोड़ सो चिलाती है लेकिन लेदर। फैस उससे जमीरीं पर पटक देता है और हेदर भेऊश हो जाती है जब हेदर की नीद खुलती है तो वो खुत को लेदर फेस के खुफया रूम में पाती है जहाँ पर लेदर फेस केनी की लाश के टुकले टुकले कर रहा था और फिर वो केनी की बोड़ी को हुक से टांग जेता है और केनी अभी भी जिन्दा था और लेदर फेस उसकी बॉड़ी को चेंसों से बीच में से दो पार्ट में काट डलता है हेदर ये देखते हैं कि लेदर फेस केनी की बॉड़ी को काटने में लगा हुआ है और और मोके का फायदा उठा कर वहां से भाग जाती है और लेदर फेस उसे भागते में नोटिस कर लेता है और उसके पीछे पीछे चल देता है हेदर बाहर निकलते ही सीडियो पर गिर जाती है और फिर जैसे तरह से खुद को समाल कर पास के कबरे स्थाने पोछती है जहां पर उसकी यानि के सौर फेमली के लोगों की कबरे थी वहां पर एक खुलावा कॉफिन था जिसमें हेदर छुप जाती है लेकिन लेदर फेस हेदर की आवाज सुन लेता है और वो उस कॉफिन में चेंसो को डाल कर हेदर को मारने की कोशिश भी करता है इदर चेंसो की आवाज सुनकर निकी और रायन गबरा कर बाहर आते हैं और वो देखते हैं की लेदर फेस चेंसो लिये हुए है वो उससे आवाज लगाते हैं और लेदर फेस हेदर को छोड़कर उनके पीछे आ जाता है और उससे भाग कर निकी और रायन फिर से अस्तबल में घुस जाते हैं जहांपर रायन को एक फावड़ा मिलता है और निकी को एक शॉटगन निकी दर्वाजे की और शॉटगन को लगा कर लेदर फेस को मारने वाली थी लेकिन Leather Face एक vane को लेकर दर्वादा तोडते हुए अंदर पहुत जाता है और हम देखते हैं कि उस vane में Leather Face नहीं बलकि हैदर थी और फिर सभी vane में बेटकर भाहर आते हैं वो vane की फुल स्पीट से gate को तोड़ते हुए बाहर निकलना चाते थे लेकिन वो gate बहुत मजबूर था और वो नहीं तूटता क्योंकि वो gate एक automatic gate था जिसके बाद में वो gate देरे देरे खुलने लगता है और सबी अब बाहर निकलनी वाले थे कि तबी पीछे से leather face आकर car के tire को अपनी चेंसों से काड़ देता है जिससे कि वो वेन कुछ दूर चलकर पलट जाती है हेदर देखती है कि Ryan की accident में मौत हो गई है वो leather face भी वहाँ पर पहुझ गया था उसमें इतनी जादा ताकत थी कि वो अपने हाथों से ही पुरी वेन को पलट कर रख देता है हेदर बाहर आने में कामियाब होती है लेकिन leather face निकी के पेट में चेंसों से कट मार देता है वो उसे पूरी तरह से मानने वाला था कि तबी हेदर उसका ध्यान बटका कर वहाँ से भागती है और उसके पीछे-पीछे leather face भी आता है हेदर भागती हूँ जंगल की दूसरी ओर चल रहे एक लोकल मेले में पहुच जाती है और वहाँ पहुच कर वो भीड़ में चुपने की कोशिश करती है लेकिन leather face वहाँ भी नहीं रुखता वो खुले आम अपनी चेंसों को लिए हेदर के पीछे भाग रहा था हेदर भचने के लिए फेरी विल में चट जाती है और leather face उस फेरी विल के वायर को काट कर दूसरी ओर हेदर का आने का अन्धिजार करता है जैसे हेदर leather face के नजदेक आने ही वाली थी कि तब ही वहाँ पर officer कारल पहुच जाता है और गन को leather face के उपर पॉइंट करके रुखने के लिए कहता है leather face कारल के उपर chains of fake देता है जिससे की कारल उससे बार बार बचता है जिसके बार में हम देखते हैं कि कारल हेदर को पुलिस इस्टेशन ले जाता है जहाँ पर हेदर senior officer के सामने leather face के बारे में बताती है ये वही senior officer था जो की movie की starting में दिखाया गया था वो जानकर हेरान हो जाता है कि जेड यानिक leather face केसे जिन्दा हो सकता है हेदर पुलिस के बताती है कि उसे कुछ दिन पहले ही पता चला है कि वो sorry family की है काल sorry family से जुड़े हुए सारे सबुट ढूंटा है और फिर वहाँ पर mayor काल और दोनों officer को मेले में हुए हंगामे के लिए बुलाता है और अकेले में हेदर उन सबुटों को देख लेती है जिससे कि उसे पता लगता है कि sorry family के साथ में क्या क्या हुआ था और कैसे town के लोगों ने उसकी पूरी family और उसकी मा को जला कर मा डाला यहाँ पर एक officer हेदर की वेन के जाच के लिए जाता है जहां से उसे खून के निशान मिलते है जिसके पीछे पीछे वो officer चला जाता है वो senior officer और mayor को इसके जान कर देता है जो कि उस officer को घर में जाकर वीडियो कॉल करने को कहते है जिसके पर में यह officer खून के निशान का पीछा करते करते लेदर फेस के उस रूम में बहुत जाता है जहां पर वो केनी, डेरी, और भी कई सारे लोगों की लाशो और उनकी बोडी के पार्ट्स को यहां वहाँ पर देखता है जिससे कि वह भूग जाला डर जाता है और वहाँ से जल्दी से जल्दी बाहर आता है लेकिन बाहर निकलने से पहले ही लेदर फेस उसे एक कुलाडी से मार डालता है और उसकी बोडी के कुलाडी से छोटे छोटे टुकुला करके काट डालता है मेर को ये लगता है कि शायद हेदर को जरू कुछ न कुछ पता होगा क्यूकि वो भी एक सौयर है मेर हेदर को दिखाए हुए एविडेंस पर मड़ लिखावा देखता है जो कि हैदर नहीं लिखा था फिरम में देखने कि हैदर पुलिस इस्टेशन से निकल कर फॉन से अपने ग्रेंड मा के लॉयर को कॉल करती है जिसने कि उसे मूवी की स्टार्टिंग में चाविया दी थी वो उसे बताती है कि उसे सब कुछ पता चल गया है और फिर वो लॉयर उसे मिलने को कहता है दोनों एक बार में मिलते हैं जहां पर वो हैदर को उस लेटर के बारे में पूछता है जिसे की हैदर ने अभी तक नहीं पड़ा था लॉयर हैदर को जेट के बारे में बताता है कि वो अभी भी जिन्दा है लेकिन हेदर को जेट के बारे में कुछ भी नहीं पता था और फिर तब भी वहाँ पर मेर आता है हेदर को पकड़ने के लिए लेकिन वो वहाँ से चाकू उठा कर निकल जाती है बाहर आने पर मेर का आदमी हेदर को कार से ठोक कर उसे पकड़ लिता है लेकिन हेदर उसके चेरे पर चाकुस से कट मार कर वह से भाग निकलने में कामियाब होती है वो रास्ते में काल से मिलती है और उसे बताती है कि मेर उसके पीछे पड़ावा है और उसे उस लोयर को बार से बचाना है वो दोनों बार के लिए निकल जाते हैं और रास्ते में लोयर को देखते हैं लेकिन काल कार को नहीं रोकता और हेदर को पता लगता है कि काल भी मेर के साथ ही मिला हुआ है हेदर को ये भी पता चलता है कि मेर काल का पिता है मेर काल को रेडियो पर कहता है कि हेदर को उस स्लोटर हाउस में लाया जाए जिसे कि उसके फेमली यूस क्या करती थी और लेदर फेस भी अपनी कार के रेडियो पर मेर की बाते सुन लेता है और लेदर फेस भी अपनी सबसे बेस्ट चेंसों को लेकर निकल पड़ता है काल हेदर को स्लोटर हाउस लाकर बांद देता है और खुद को छुडाने के चक्कर में हेदर के शेट के बटन भी तूड जाता है लेकिन काल उसे नहीं खुलता और हेदर को ऐसे ही बांद रखता है और वहाँ से चला जाता है कुछ समय के बाद में लेदर फेस आता है और हेदर के कंदे पर अपने चेंसों रखता है लेकिन वो उसे पीछे से नहीं बलके सामने से मानना चाता था वो अपने चेंसों को हेदर की चेस्ट पर रखता है और वो से शुरू करने ही वाला था कि तब ही वो हेदर के कंदे पर एक गोली का निशान देखता है वो उसके मुझ से टेप हटाता है और हेदर उसे चोड़ देने की भीग मांग रही थी वो उसे बुलती है कि वो एक सोयर है और वो उसी की ही कजिन है लेधर फेस हेदर के एक हाथ की रस्से काड़ दिता है और पीछे से मेयर और उसका आदमी आप पोच्छते हैं और वो दोनों लेधर फेस को बहुत पीठते हैं हेदर महां से भाग जाती है और मेयर अपने साथी के साथ मिलकर लेधर फेस को चेन से बांध रहा था और ये चेन एक बड़े से ग्रैंडर से बंधी हुई थी मेयर अपने आदमी को ग्रैंडर ओन करने को कहता है लेकिन उसे चालू करने से पहले ही हैदर मेर के उस आदमी को मा डालती है और वो लेदर फेस को जाकर उसका फेवरेट हत्यार यानि की चेंसो उसकी और फेकती है जिससे की वो अपनी चेंसो काटता है और फिरो मेर की दोनों एडियो को चेंसो से काट देता है वो grinder अब चालो हो गया था, वो leather face मेर को grinder में डालने वाला था लेकिन वहाँ पर वही senior officer पहुच जाता है, वो leather face पर गोल्य चलाने लगता है जिसे देखे कर Heather उसे ऐसा करने से रोप देती है, वो leather face मेर को grinder में डाल देता है जहां पर हमें देखते हैं कि मेर की पूरी बोडी के चितर चितर उड़ गए हैं फिर सौयर हाउस में हम देखने कि लेधर फेस बेटा हुआ है और हेदर उसके पास खड़ी उसके चेहरे के लेधर मासक को देख रही थी लेकिन लेधर फेस उसका हाथ जटक कर नीचे अपने रूम में चला जाता है और फाइनली हेदर उस लेटा को पढ़ती है जो कि उसके ग्रेंडमा के लोयर ने उसे दिया हुआ था जिसमें उसके दादी ने लिखा हुआ था कि जेड एक मातर उसके फेमिली का जिन्द सदस से है और हेदर चाय तो यहां पर रह सकती है या नहीं भी रह सकती है या उसके मरज़ी थी फिर हमें देखते हैं कि हेदर नीचे लेधर फेस के पास जाती है वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं और फिर हेदर उसके लिए खाना लेने जाती है मतलब कि हेदर यहां पर रुकने के लिए राजी हो गई थी इस मूवी के एंड में हम देखते हैं कि हेदर के सोतेले माबाप उसके इस नए घर में आये हैं लेकिन दर्वाजा हेदर नहीं बलकि लेदर फेस खोलता है और इसी के साथ यह मूवी यह पर एंड हो जाती है आई होप दोस्तों वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया हो तो नीचे लाइक करके कमेंट ज़रू करिएगा और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब जरू कर लिजे ताकि आपसे कोई भी हमारे वीडियो मिस्स नहों और अब मिलेंगे अगले वीडियो मिलें